dry urud dhuli dal खाने में सुपर से भी ऊपर यम्मी वो वाली दाल है ये। बनाकर खाइएगा, मज़ा आने वाला है, चटपटी, खट्टी और बहुत ही टेस्टी। ये दाल जो है ना, पराठों के साथ, पूड़ी के साथ, किसी चीज़ के साथ भी, ब्रेड में लगाकर भी खाएंगे ना तो भी बहुत टेस्टी होती है। और बनाना एकदम आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इस दाल को बनाना। रेसिपी को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस दाल को बनाने के लिए हमने ली है एक कटोरी urud dhuli dal जो सफ़ेद वाली होती है, और इसको एक से डेढ़ घंटा भिगो देंगे, ये फूल जाएगी और सॉफ्ट हो जाएगी तो इस तरीके से टूट जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसको कुकर में डालेंगे, इसमें हल्दी डालेंगे, बिल्कुल दो पिंच डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और कुकर को बंद कर कर सिर्फ इसको एक विसिल दिलवाएंगे, ज़्यादा इसको पकाना नहीं है। दाल को जब तक एक सीटी आएगी, जब तक मैंने ये देखिए टमाटर काट लिया है। टमाटर जो है हमने रफली काटना है, रफली मतलब बहुत मोटा मोटा नहीं। प्याज काट लिया है, धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची और कच्ची आंबी और थोड़ी सी हरी मिर्ची। कढ़ाई में तेल डाल लिया है, कम से कम तीन से चार चम्मच टेबल स्पून जो होते हैं उसमें गरम कर कर मैंने डाला है जीरा और सूखी हुई लाल मिर्ची, उसको बीच में से तोड़कर डाल दिया है। और अभी मैंने डाला है लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का जो हमने चॉप करा हुआ था उसको डाला है। लहसुन नहीं खाते तो आप स्किप कर लीजिएगा, पर लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। तो अब मैंने डाला है खूब सारा प्याज। इसमें लहसुन, अदरक, प्याज, टमाटर, मसाला जो है खूब सारा डलता है। और एक बात और, इसको हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, इसको हमने ट्रांसपेरेंट करना है, हल्का सौटे करना है। इसको बिल्कुल ऐसे लाल रंग का हमने प्याज को नहीं भूनना। तो अभी मैं आपको बताऊंगी आगे चलकर। और ये देखिए दाल को एक सीटी आ गई थी और बाकी मैंने इसको भाप में ही पकने दिया, तो दाल अच्छे से पक गई है, यानी कि नाइन्टी परसेंट हमने दाल को इसमें पकाना है। तो दाल मैंने छान ली है और ठंडे पानी में से निकाल ली है। तो इधर जो हमारा ये देखिए प्याज है, तेल अलग हो गया है, पर प्याज जो है हल्का जैसे भूरापन शुरू होने लगता है वैसे है। तो अब, अब मैं इसमें क्या करूँगी, डालूँगी लाल मिर्ची और सूखा पिसा धनिया। ये थोड़ी दाल चटपटी अच्छी लगती है, बाकी अगर आप लोग मसाले ज़्यादा नहीं खाते हैं तो थोड़ा मसाला अपने हिसाब से आप लोग डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी ये टमाटर। ये मैंने दो बड़े टमाटर लिए थे, छोटे हों तो आप तीन ले लीजिए, कम डालने हो तो कम भी डाल लीजिए, बट ये जो क्वांटिटी मसाले की है इतनी इस, इस दाल में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे अमचूर पाउडर आधा चम्मच, और साथ में ही मैं डालूँगी इसमें घर का बना हुआ गरम मसाला, ये भी मैंने आधा चम्मच डाला है जो टीस्पून होते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देखिए मसाले बिल्कुल ऐसे नहीं है कि मैशी हैं, सब खड़े खड़े मसाले हैं एकदम। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमारी दाल है, जिसको कि हमने छान कर रख लिया था। इस तरीके से मैंने सारी दाल इसमें डाल ली और आप देखिए बिल्कुल भी चिपकी हुई दाल नहीं है, अलग-अलग दाना है एकदम। तो इसी तरीके से अगर आप दाल को पकाएंगे एक सीटी देकर और दम पर पकाकर छान लेंगे और ठंडा पानी डालेंगे तो दाल कभी भी मिक्स नहीं होगी, मतलब चिपकी हुई नहीं होगी। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी ये जो कच्ची आम्बी थी, ये दो चम्मच है, मैंने इसको कद्दूकस कर लिया था। इससे आपके पास अगर आम्बी का टाइम, जिस मौसम में आम्बी ना हो तो आप लोग इसमें नींबू भी डाल सकते हैं, पर अभी आम्बी थी तो मैंने आम्बी डाली, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे ऊपर से खूब सारा हरा धनिया चॉप्ड करा हुआ। तो फ्रेश हरा धनिया डाला है और इसको मिक्स करेंगे। तो ये जो दाल है झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इस समय मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको दाल कैसी लगी। पेज फेसबुक के पेज को फॉलो करिएगा, यूट्यूब पर हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, पर वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं सर्विंग बाउल में। तो सर्विंग बाउल में मैंने निकाल लिया। आप देखिए दाल को देखते ही ऐसे लग रहा है कि बस अभी खाना, चपाती बनाएं, कुछ भी लें और उसके साथ इस दाल को खा लें। और ये दाल ऐसे भी खाने में अच्छी लगती है।